जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji exam centre पर। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं यूपी कांस्टेबल के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट। तो आज ये पहला प्रैक्टिस सेट है, तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है निंदा का विलोम शब्द, यानी कि निंदा किसी के लिए बुराई, तो इसका विलोम क्या होता है? स्तुति, यानी कि किसी के लिए सद्भाव या किसी के लिए प्रेम। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा सेकंड ऑप्शन, सेकंड क्वेश्चन, आइटप को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो आइटप को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? झटका मारकर लूटना या धोखा देकर ले लेना। देखिए आपको क्वेश्चन याद ही करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी पेपर में। तो चलिए नेक्स्ट है हमारा, तुम रवि से कौन सी सलाह लेने जा रहे हो, वह तो निरा मिट्टी का उल्लू है। यानी कि इसमें मुहावरे का सही शब्द बताना है, मिट्टी का उल्लू, यानी कि मिट्टी के उल्लू का अर्थ होता है अज्ञानी, जिसे कुछ पता ना हो, और अज्ञानी से कौन सलाह लेता है? कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी काठ का उल्लू। चलिए नेक्स्ट है हमारा, निष्काम का विलोम शब्द क्या है? तो निष्काम यानी कि किसी के पास काम नहीं हो, तो इसका विरोधी यानी कि विलोम सकाम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका, सकाम यानी कि जिसके पास काम हो। चलिए नेक्स्ट है हमारा, इस मिश्र वाक्य को सरल वाक्य में बदलना है। तो पांचवा क्वेश्चन है हमारा, जो कमाएगा वही खाएगा, यानी कि ये सरल, ये मिश्र वाक्य है तो इसको सरल वाक्य में बताना है। तो ऑप्शन ए पर लेते हैं, काम करके खाएगा, ये तो होगा नहीं, काम करने वाला खाएगा ये भी नहीं होगा, कमाने वाला खाएगा, तो ये सही ऑप्शन हो जाएगा, सरल वाक्य हो जाएगा इस मिश्र वाक्य का। चलिए नेक्स्ट है हमारा सिक्स क्वेश्चन, इसमें बताना है हमें सरल वाक्य का मिश्र वाक्य क्या होगा। तो साहसी विद्यार्थी सफल होते हैं, इसका हमें मिश्र वाक्य बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी देखिएगा, तो एक ही इसमें दिख रहा है वैसे तो, जो साहसी विद्यार्थी होते हैं वो ही सफल होते हैं, जो सो की, ये मिश्र वाक्य की पहचान है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, निम्न पंक्ति में कौन सा रस है? मेरो मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी पुनि जहाज पे आवे। यानी कि पहले तो इसका, इस पंक्ति को पता होना चाहिए किसने लिखी है। तो इस पंक्ति को लिखा है सूरदास जी ने, और सूरदास जी इसमें किसकी भक्ति करें, यानी कृष्ण जी की भक्ति कर रहे हैं, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भक्ति रस। चलिए नेक्स्ट है हमारा, पश्चिमी क्षेत्र की बोलियां कौन सी होती हैं? देखिए ये तो आपको पता ही होगा, पश्चिमी क्षेत्र की बोलियां होती हैं पांच, कन्नौजी, बुंदेली, बांगड़ू, खड़ी बोली और हरियाणी, हरियाणवी। चलिए और ऑप्शन नंबर ए देख लें, मंडियाली और कुमाऊनी और गढ़वाली, ये होती है पहाड़ी हिंदी की। अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ये कहाँ की होती हैं? ये पूर्वी हिंदी की होती हैं। निमाड़ी, मारवाड़ी और और एक आदि होती हैं, वो राजस्थानी, ये राजस्थानी हिंदी की हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, सिलाई और सलाई का अर्थ लिखें। तो सिलाई और सलाई का अर्थ क्या होता है? सिलने, ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, सिलने का कार्य और लकड़ी या धातु की तिल्ली। तो देखिए पहले ही ऑप्शन हमारा बन जाएगा, पहला ही ऑप्शन इसके लिए सही है। और सेकंड ऑप्शन देख लेते हैं, सिलने का कार्य और लड़की या धातु की तिल्ली, ये तो होगा नहीं। सिलने की मशीन, ये भी नहीं होगा। सिल का कार्य, ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। चलिए नेक्स्ट है हमारा प्रधान और परिधान का अर्थ बताइए, यानी कि समश्रुति भिन्नार्थक शब्द हैं। इसका प्रधान का अर्थ क्या होता है? खास, और परिधान का अर्थ क्या होता है? वस्त्र। तो इसमें सीधा सीधा ऑप्शन बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसमें ऑप्शन नंबर बी प्रधान का अर्थ मुख्य तो होता है यानी, और परिधान का अर्थ झंडा नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर बी इसलिए गलत हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, किसी मूल लेख अथवा भाषण को उसके निहित तथ्यों सहित संक्षेप में प्रस्तुत करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं हम संक्षिप्तीकरण या संक्षेपण। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा हिंदी व्या हिंदी व्याकरण में विस्तार, विस्तार निम्नलिखित में से किसका शाब्दिक अर्थ है? तो विस्तार आपने बहुत बार पढ़ा होगा, तो ये पल्लवन का शाब्दिक अर्थ है। चलिए नेक्स्ट है हमारा सुधा का पर्यायवाची बताना है हमें। तो सुधा का पर्यायवाची क्या होता है? पीयूष, अमृत, अमीय। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा तम के पर्यायवाची। चलिए नेक्स्ट है हमारा टीका का अर्थ। तो टीका का अर्थ क्या होता है? तिलक, निंदा, निंदा तो होगा नहीं, तिलक, आभूषण, व्याख्या। तो ये सही हो जाएगा हमारा option number B. C option देख लेते हैं, तिलक, आभूषण और ठहरना तो होगा नहीं, तिलक, टीका और व्याख्या, टीका होगा नहीं, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा पंचवटी में कौन सा समास है, यानी पंचवटी का समास विग्रह करेंगे तो पांच वटों का समूह, यानी कि द्विगु समास। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा हमारा। चलिए नेक्स्ट है हमारा अचल का पर्यायवाची शब्द। तो अचल, पत्थर, पाषाण, शैल, इसके पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी देखिएगा, शैल आ रहा है, तो शैल इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा ऊपर नीचे किस श्रेणी के युग्म रूप हैं। तो ऊपर नीचे आपको पता लग रहा होगा ये हमारे विरोधार विरोधार्थी हैं, यानी कि विरोधी युग्म है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका। चलिए नेक्स्ट है हमारा प्रति उपसर्ग से बना शब्द बताना है आपको, चारों ऑप्शन पढ़िएगा बताइएगा। तो पहला ऑप्शन देख लेते हैं, प्राप्ति, प्राप्ति में तो प्रति होगा नहीं, प्रतिपाक्ष, प्रतिपाक्ष में तो होगा ही नहीं, प्रतिपाक्ष गलत लिखा हुआ है, और प्रतिपक्ष ये भी गलत लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी देख लीजिएगा, यही हमारा सही आंसर होगा। प्रतिपक्ष तो ये सही भी लिखा हुआ है और प्रति उपसर्ग है इसमें, और मूल शब्द क्या है, पक्ष। चलिए नेक्स्ट है हमारा त्रिलोचन का सामासिक विग्रह क्या होगा? तो त्रिलोचन में पहले तो आप समास बताइएगा कौन सा समास होता है। त्रिलोचन में समास होता है बहुव्रीहि समास। तो त्रिलोचन का समासिक विग्रह होगा, ऑप्शन नंबर डी देख लीजिएगा, तीन नेत्रों वाला अर्थात शिवजी जी। चलिए नेक्स्ट है हमारा, जो गरजते हैं वे बरसते नहीं का साधारण वाक्य क्या होगा? यानी कि गरजने वाले बरसते नहीं, तो हमारा तो सही ऑप्शन ए ही बनना है। गरजने वाले बरसते हैं ये तो होगा नहीं, गरजने वाले बरसते नहीं तो ये भी सही हो रहा है। गरज गजरने वाले बरसते नहीं तो ऑप्शन तो ऑप्शन नंबर ए और सी हमारे सही हो जाएंगे। इसमें देखिए टाइपिंग मिस्टेक है, तो ऑप्शन नंबर ए और सी जिसने भी दिया है तो उसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट है हमारा ईएल प्रत्यय से बना शब्द। तो ईएल प्रत्यय इसमें किसमें बनना है शब्द में? अरियल, तो इसमें तो अल बनना है, अरी इसमें भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी देख लेते हैं। तो अड़ियल, अड़ धन ईएल, तो अड़ियल ऑप्शन नंबर बी में ईएल प्रत्यय बनेगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा नाचने आवे आंगन छोटा। तो देखिए लोकोक्ति है ये, बहुत बार आपने देखा होगा, नाच न आवे आंगन छोटा नहीं होता, नाच न आवे आंगन टेढ़ा। तो ऑप्शन नंबर डी देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका, नाच न आवे आंगन टेढ़ा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, माँ ने रेखा से शादी करने के लिए कहा को मिश्र वाक्य में बदलो। यानी कि इसमें जहाँ भी की जो सो आए तो मिश्र वाक्य की पहचान है। तो ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, माँ ने कहा, माँ ने रेखा से कहा कि वह शादी कर ले, तो इसमें किया गया तो यही हमारा मिश्र वाक्य हो जाएगा। माँ ने कहा कि वह शादी कर ले, रेखा आया ही नहीं इसमें, रेखा ने माँ से कहा ये तो होगा नहीं। और ऑप्शन नंबर डी रेखा से कहा कि नहीं, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। चलिए नेक्स्ट है हमारा, सर का अर्थ क्या होता है? तो सर का अर्थ होता है इसमें तालाब और तीर, सर का अर्थ है पुष्कर भी होता है इसका अर्थ। चलिए नेक्स्ट है हमारा बीरबल की दाल का सही रूप। तो बीरबल की दाल नहीं होती, बीरबल की खिचड़ी होती है। तो सही ऑप्शन देख लेते हैं इसमें कौन सा है। तो ऑप्शन नंबर बी देखिएगा, बीरबल की खिचड़ी होता है इसमें। चलिए नेक्स्ट है हमारा एकता में बल का मुहावरा, यानी कि एकता में बल का मुकाबला, यानी कि एक और एक ग्यारह, इसका सही मुहावरा होगा एक और एक ग्यारह। ऑप्शन नंबर सी देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा हमारा। चलिए नेक्स्ट है हमारा जान पहचान युग्म श्रेणी के शब्द युग्म है। आप देखिए दिख रहा होगा आपको इसमें, तो ये दोनों ही एक जैसे शब्द हैं, तो इसमें क्या आंसर होगा? ऑप्शन नंबर सी पर्यायवाची युग्म होगा इसमें। चलिए नेक्स्ट है हमारा अवसर को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो अवसर को खड़ी बोली में क्या कहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। अवसर को खड़ी बोली में क्या कहते हैं?
तो उस ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, पहले ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, उत्सव मांगलिक कार्य आयोजन। तो ये यहाँ पे मांगलिक होना चाहिए तो, तो ये गलत हो गया। उत्सव मांगलिक ये भी गलत हो गया। उत्सव मांगलिक कार्य और योजन गलत हो गया। उत्सव मांगलिक कार्य और आयोजन, अवसर को खड़ी बोली में कहते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा आपका। चलिए नेक्स्ट है हमारा, भाषा एक व्यवस्था है जिसके अपने क्या होते हैं, जिसके अपने नियम होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, भाषा के जिन रूपों का प्रयोग साधारण जनता अपने समूह और घरों में करती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बोली कहते हैं। राष्ट्रभाषा क्या होती है? जो राष्ट्र में एक बोले। और राजभाषा क्या होती है? जो राज्य की अलग अलग भाषा होती है, एक राज्य में एक भाषा होती है। चलिए नेक्स्ट है हमारा पैंतीसवां क्वेश्चन, आज का क्या समाचार है का शुद्ध वाक्य। देखिए समाचार बहुवचन होते हैं, तो आज के क्या समाचार, तो ऑप्शन ए ही सही हो जाएगा इसका, प्रश्नवाचक चिन्ह भी आएगा इसमें। चलिए नेक्स्ट है हमारा, पेड़ से पत्ते गिरते हैं का शुद्ध वाक्य। पेड़ों से पत्ते गिरते हैं, पेड़ों से पत्ते झड़ते हैं, तो पेड़ों से पत्ते झड़ते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी में देखिएगा, तो पेड़ों से पत्ते झड़ते हैं, तो इसका सही ऑप्शन यही हो जाएगा, शुद्ध वाक्य यही है। चलिए नेक्स्ट है हमारा सैंतीसवां क्वेश्चन, बलि और बलि का अर्थ बताना है। तो बलि का अर्थ आपको पता होगा, बलि का अर्थ होता है बलिदान और इस बलि का अर्थ होता है वीर। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा हमारा। चलिए नेक्स्ट है हमारा, वाक्यांशों के लिए एक शब्द बताइए। बहुत से भाषाएं बोल, भाषाएं जानने वाला, यानी कि बहुत सी भाषाएं जानने वाले को क्या कहते हैं? बहुभाषाविद। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और बहुज्ञ को क्या कहते हैं? तो बहुत बहुत ज्ञान रखने वाला को बहुज्ञ कहते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा थर्टी नाइन क्वेश्चन, तीसरा पक्ष पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? तो तीसरा पत्र पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? तो ये होती है जबलपुर से। कहाँ से होती है? ऑप्शन नंबर डी देखिएगा, जबलपुर से। चलिए नेक्स्ट है हमारा, धरती पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो धरती पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? देखिए चारों ऑप्शन पढ़िएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर। ये आपके लिए होमवर्क है आज का। तो बताइए दोस्तों आपको कैसी लगी ये वीडियो, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट भी करके बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और जय हिंद दोस्तों।